नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लोग PRACTICE SET करने वाले हैं आपको बीपीएससी यानी कि छियासठवीं बीपीएससी का पीटी का PRACTICE SET, जो कि आज PRACTICE SET नंबर वन होगा। दोस्तों यह PRACTICE SET जो हम लेकर आए हैं यह आपको Eduteria के न्यू बुक जो आया हुआ है उससे हम लेकर आए हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग जा कर के वहाँ से प्राप्त कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का PRACTICE SET। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, हाल ही में मॉरिशस के समुद्री क्षेत्र में तेल रिसाव के कारण मॉरिशस सरकार ने पर्यावरणीय आपातकाल घोषित किया था। तेल ले जा रहा जहाज किस देश का था, यह आपको बताना है। इसका राइट आंसर एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि जापान। एक जापानी जहाज अगस्त 2020 में 4000 टन कच्चा तेल लेकर ब्राजील से सिंगापुर जा रहा था और मॉरिशस के तट पर तेल रिसाव होने के कारण मॉरिशस सरकार ने पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा की थी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो, वर्तमान में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि वर्तमान में भारत में 28 राज्य है और 8 केंद्र शासित प्रदेश है जो कि इसमें नहीं दिया हुआ है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, सियासत में सदस्यता पुस्तक निम्नलिखित में से किनके द्वारा लिखी गई है? तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि विजय कुमार चौधरी के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार, सैयद अकबरुद्दीन के बाद संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि के पद पर किसका चयन हुआ है? चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि T S Tirumurti. Next question देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको कह रहा है कि हाल ही में विज्ञान के क्षेत्र का 2020 का विश्व प्रसिद्ध I triple E Simmons Roma medal पुरस्कार भारत के किन वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया है? फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि डॉक्टर के सिवन और doctor B N Suresh. Next question देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको कह रहा है कि प्रधानमंत्री ने सितंबर 2020 में किस राज्य के सभी गांवों को ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सेवा के माध्यम से जोड़ने के लिए घर तक फाइबर परियोजना की शुरुआत की है? छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है कि वर्ष 2021 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 26 किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो सात का राइट आंसर हो जाएगा option number C Glasgow. Glasgow जो है यह आपको स्कॉटलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सितंबर 2020 में जम्मू कश्मीर की कितनी भाषाओं को केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी प्रदान की है? आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पांच भाषाओं को, जिसमें आपको उर्दू, अंग्रेजी, हिंदी, कश्मीरी एवं डोगरी हो जाएगा, जो केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी प्रदान की है। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको कह रहा है कि हाल ही में भारत के पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी की कोरोना वायरस से मृत्यु हो गई, वह भारत के राष्ट्रपति थे। नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस में आपको कह रहा है कि हाल ही में किस देश के साथ भारत ने बौद्धिक संपदा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में खुद का स्पेस स्टेशन बनाने का निर्णय किया है? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 2030 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह में आपको कह रहा है कि हाल ही में सितंबर 2019 में गुट निरपेक्ष देशों का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बाकू में। बाकू जो है यह आपको अजरबैजान की राजधानी है बाकू, और 2019 में नेम का अठारहवां शिखर सम्मेलन अजरबैजान के बाकू में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, नई शिक्षा नीति पर हाल ही में सरकार की रिपोर्ट सौंपी गई है, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन है?
तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि के कस्तूरी रंगन। आपको नई शिक्षा नीति के कस्तूरी रंगन के नेतृत्व में तैयार की गई है और वर्तमान की मौजूदा शिक्षा नीति 1986 में तैयार हुई थी और उन्नीस सौ बानवे में इसमें संशोधन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपको कह रहा है कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रमों यानी कि एमएसएमई में आर्थिक एवं वित्तीय स्थिरता हेतु दीर्घकालिक उपाय सुझाने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि यूके सिन्हा समिति। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपको कह रहा है कि बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2021 में जापान के टोक्यो में आयोजित किया जाएगा। इस ओलंपिक खेल का शुभंकर क्या है? पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मिराई तोपा। मिराई तोबा जो है बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2021 का आपका शुभंकर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपको कह रहा है कि वर्तमान में नाटो के कुल कितने सदस्य देश है? सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वर्तमान में नाटो के कुल तीस देश जो है ये आपको सदस्य है और नाटो का तीसवा सदस्य मैसेडोनिया है। और ना 2019 में नाटो का शिखर सम्मेलन वाटफोर्ड यानी कि यूके में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में से बिहार के किस वस्तु को जीआई टैग प्रदान नहीं किया गया है, ये आपको बताना है। तो सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। यानी कि अब तक बिहार के जितने वस्तुओं को जीआई टैग प्रदान किया गया है उनमें आपको मुजफ्फरपुर के शाही लीची, उसके बाद भागलपुर का कतरनी चावल, तसर सिल्क, जर्दालू आम, नवादा का मगही पान, सिक्की कला, सुजनी, मधुबनी पेंटिंग और एप्लिक वर्क जो है आपको जीआई टैग प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, लेटेस्ट ड्रीम पुस्तक के लेखक हैं। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पोप फ्रांसिस जो हैं वह आपके लेटेस्ट लेटेस्ट ड्रीम पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपको कह रहा है कि हाल ही में किस भारतवंशी को अमेरिका में डेमोक्रेटस पार्टी की तरफ से उपराष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया गया है? उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कमला हैरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर बीस, बीस में आपको कह रहा है कि हाल ही में पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर चयनित होने वाले संजय करोल इससे पूर्व किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यरत थे? बीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Tripura high court के वह मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यरत थे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस राज्य द्वारा नगोर नगरोत्थान योजना शुरू की गई है? ट्वेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक सरकार के द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कह रहा है कि कौन सा दिवस दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? बारह बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बारह सितंबर को दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह भारत में होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का सदस्य नहीं है? ट्वेंटी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देश रूस, चीन, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, भारत में पाकिस्तान है, यानी कि इसमें से जो सभी दिया हुआ है अब इसमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में आपको कह रहा है कि हाल ही में अरब क्षेत्र के किन दो देशों के बीच ऐतिहासिक शांति समझौते पर हस्ताक्षर किया गया? ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इजराइल एवं संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, आईएमएफ की रिपोर्ट के अनुसार निम्न में से कौन सा देश दो हज़ार बीस में दुनिया का सबसे तेजी से वृद्धि करने वाला देश बन जाएगा? ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गयाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र की किस कंपनी ने पचहत्तर हजार करोड़ रुपये के इंडिया डिजिटाइजेशन फंड की घोषणा की है? ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गूगल। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, twenty eight में आपको कह रहा है कि वर्तमान में सौर मंडल के किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शनि। शनि के हाल ही में शनि ग्रह के बीस उपग्रहों की खोज की गई है। इसके बाद शनि ग्रह के कुल उपग्रह आपको बेरासी हो गए हैं। उसके बाद आपको इस बृहस्पति का आपको सेवेंटी नाइन उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29, हाल ही में कोरोना महामारी के दौर में विदेशों में फंसे भारतीय नागरिकों को घर वापस लाने हेतु सरकार द्वारा कौन सा मिशन प्रारंभ किया गया था? 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Vande Bharat mission. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30, वर्तमान में बिहार में राष्ट्रीय उच्च पथ की कुल लंबाई कितनी है? 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उनचास सौ सत्रह किलोमीटर। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई उनचास सौ सत्रह किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 में आपको कह रहा है कि पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन से सम्मिलित है? 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वाहदल, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्री केसर जो है आपको पुष्प के विभिन्न भागों में सम्मिलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, 32 में आपको कह रहा है कि जल विद्युत का उत्पादन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? 32 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1 और 2, यानी कि गुरुत्वीय स्थितिक ऊर्जा और ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत, यानी कि जल विद्युत उत्पादन का सिद्धांत जो है गुरुत्वीय स्थितिक ऊर्जा और ऊर्जा ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत सिद्धांत पर आपको कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 में आपको बताना है सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। 33 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑडियोमीटर जो है आपको ध्वनि की तीव्रता, उसके बाद फोटोमीटर प्रकाश की तीव्रता, पिक्नोमीटर आपको तरल पदार्थों का विशेष गुरुत्व, उसके बाद पाई पायर हीलियोमीटर जो है आपको सौर विकिरण, यानी कि 33 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34, 34 में आपको कह रहा है कि गिरने के दौरान बारिश की बूंदें कैसे गिरती है, यानी कि 34 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक समान त्वरण के साथ गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 में कह रहा है कि संवेग की इकाई क्या है। 35 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड आपको संवेग की इकाई हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 में आपको कह रहा है कि द्रव के ऊपरी तल पर द्रव का दाब कितना होता है।
छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि द्रव के ऊपरी तल पर द्रव का दाब जो होता है वह आपको शून्य होता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी सेवन में कह रहा है कि किसी, किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है, तो सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में कह रहा है कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या बदलता है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में आपको कह रहा है कि दहन है, यह आपको बताना है कि दहन है। थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह एक रासायनिक अभिक्रिया है, यह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है और यह ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, यानी कि यह तीनों जो है यह आपका दहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चालीस। क्वेश्चन नंबर चालीस में आपको कह रहा है कि इनमें से किसको लघु आवर्त कहते हैं। चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि पहले आवर्त में दो तत्व, दूसरे और तीसरे आवर्त में आठ आठ तत्व होता है और इन सभी को लघु आवर्त की संज्ञा दी गई है, यानी कि पहले आवर्त में दो तत्व और दूसरे और आपको तीसरे आवर्त में आठ आठ तत्व होते हैं और इन सभी को लघु आवर्त की संज्ञा दी गई है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम का अयस्क है। इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक, यानी कि फ्लू फ्लूओर्स फ्लूओर्सपार जो है ऑप्शन ए में जो दे रहा है और फास्फोराइड ऑप्शन सी में दे रहा है, यह आपका दोनों जो है कैल्शियम का अयस्क है, इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, सर्प विषरोधी सुई किसका एक यौगिक तत्व है। इसका राइट आंसर करना है। फोर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको स्वर्ण यौगिक है। सर्प विषरोधी सुई स्वर्ण का यौगिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number forty three. Question number forty three में आपको कह रहा है कि ऑक्सीजन के कितने समस्थानिक है। तैतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में आपको कह रहा है कि श्वसन के दौरान किसका विघटन नहीं होता है। फोर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि केवल चार, यानी कि आपको विटामिन का विघटन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 में आपको कह रहा है कि केंद्रिका में क्या पाया जाता है। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक, तीन और चार, यानी कि प्रोटीन का प्रोटीन, आरएनए और डीएनए जो है आपको केंद्रिका में पाया जाता है, यानी कि 45 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में आपको कह रहा है कि इनमें से कौन सुमेलित नहीं है। 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि विटामिन बी वन को थायमिन कहा जाता है, विटामिन बी थ्री को निकोटिनिक एसिड कहा जाता है, विटामिन बी फाइव को पैंटोथेनिक एसिड कहा जाता है और विटामिन एच को बायोटिन कहा जाता है। इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। विटामिन जो है एच दे रहा है इसको, यानी कि विटामिन बी सेवन को ही यह दे रहा है विटामिन एच। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 में कह रहा है कि आमाशय में कौन नहीं पचता। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि आमाशय में कार्बोहाइड्रेट एवं विटामिन का पाचन नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 में कह रहा है कि वयस्क मानव में मेरुदंड में कुल कितनी अस्थियां होती है। 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 26 अस्थियां होती है। वयस्क मानव के मेरुदंड में कुल 26 अस्थियां होती है, जबकि बच्चों में यह 33 अस्थियां होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास में आपको कह रहा है कि हीमोग्लोबिन में क्या है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जटिल प्रोटीन। हीमोग्लोबिन जटिल प्रो, जटिल प्रोटीन का बना होता है और इसमें लोहा पाया जाता है, इसलिए उनचास का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पचास में कह रहा है कि प्रोटीन संश्लेषण का सही क्रम कौन सा है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डीएनए, आरएनए, अमीनो एसिड और प्रोटीन जो है, प्रोटीन संश्लेषण का आपको सही क्रम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में आपको कह रहा है कि मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तक्षशिला। मौर्य काल में तक्षशिला शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था और चाणक्य जो थे यहाँ पर आचार्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में कह रहा है कि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अष्टांगिक मार्ग जो दे रहा है यह आपको त्रिरत्न में शामिल नहीं है। बुद्ध, धम्म और संघ जो है यह आपको त्रिरत्न में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 53 में कह रहा है कि सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता में किस विषय पर भिन्नता थी, यानी कि 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि यह सभी सभी चीज़ों से में भिन्नता थी, यानी कि लोहे के प्रयोग, शहरी जीवन, लिपि के प्रयोग और मृदभांड के प्रयोग, यानी कि सभी में सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता के विषय पर भिन्नता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 54 में आपको कह रहा है कि कलिंग विजय का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तेरहवें शिलालेख में आपको कलिंग विजय का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आपको क्वेश्चन नंबर आपको फिफ्टी फाइव यानी कि पचपन में आपको मिलान करना है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि प्रतिहार वंश था यह आपको कन्नौज हो जाएगा। उसके बाद चोल वंश आपको तंजौर हो जाएगा और परमार वंश का हो जाएगा यानी कि तीन का सी हो जाएगा यानी कि धारा, और सोलंकी वंश का अहिलवार हो जाएगा, यानी कि पचपन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 में आपको 56 में कह रहा है कि गुप्त काल से संबंधित चित्रांकन गुफा है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक, यानी कि बाघ एवं अजंता की गुफा गुप्त काल से संबंधित है, यानी कि बाघ गुफा है और अजंता की गुफा गुप्त काल से संबंधित है, जिसमें गुफा चित्रांकन का प्रमाण मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 57 में कह रहा है कि अरबों द्वारा सिंध विजय की जानकारी मिलती है। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि चचनामा में अरबों द्वारा 712 ईस्वी में सिंध विजय की जानकारी फारसी ग्रंथ चचनामा से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 58, अमीर कोही विभाग की शुरुआत की। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अमीर कोही विभाग की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 में कह रहा है कि जहांगीर महल स्थित है। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आगरा में स्थित है। जहांगीर महल आगरा के किले में स्थित है और इसका निर्माण अकबर ने अपने पुत्र सलीम के रहने के लिए करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ, साठ में आपको कह रहा है कि किस मुगल शासक ने तंबाकू के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाया था। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जहांगीर। तंबाकू पर प्रतिबंध सोलह सौ सत्रह, सोलह सौ सत्रह ईस्वी में मुगल बादशाह जहांगीर ने लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और आपको तंबाकू जो है यह आपको सोलह सौ पाँच ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा भारत लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 61, शाहजहां नामा के लेखक कौन थे? 61 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इनायत खां जो थे शाहजहां नामा के लेखक थे और इन्हें मोहम्मद ताहिर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 62, शिवाजी के शासन में सुमंत पद संबंधित था। बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विदेश मंत्री को। शिवाजी के अष्ट प्रधान में सुमंत या दबीर जो था वह विदेश मंत्री का पद था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 में कह रहा है कि निम्न में से किसे भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है? तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लॉर्ड कर्जन को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 64 में कह रहा है कि कांग्रेस की उत्पत्ति के संबंध में सेफ्टी बल्ब का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसने दिया था? 64 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लाला लाजपत राय ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 में आपको कह रहा है कि इंडियन सोशल रिफॉर्मर पत्र के संपादक थे। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि के एन नटराजन जो थे वह इंडियन सोशल रिफॉर्मर पत्र के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, कांग्रेस ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग की। कांग्रेस ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग को औपचारिक रूप से स्वीकार कर लिया था। तो यानी कि छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ, जिसमें कांग्रेस ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की लीग की मांग को औपचारिक रूप से स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 67 में आपको कह रहा है कि महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव का विरोध किया था। सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि एनी बेसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना और बिपिन चंद्र पाल ने महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव का विरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 में कह रहा है कि देसी रियासतों के प्रति अधीनस्थ पार्थक्य की नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लॉर्ड हेस्टिंग ने। देसी रियासतों के प्रति लॉर्ड हेस्टिंग ने अधीनस्थ पृथक्करण की नीति अपनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि इसमें सभी जो दिया हुआ है सुमेलित है, यानी कि अहोम विद्रोह गोमधर कुंवर, पागलपंथी विद्रोह टीपू शाह और खासी विद्रोह तीरथ सिंह और पाइक विद्रोह बक्सी जगबंधु, यानी कि सभी इसमें से सही है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर में आपको कह रहा है कि दक्कन कृषक राहत अधिनियम कब पारित किया गया? सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अठारह सौ उनासी ईस्वी में दक्कन कृषि राहत अधिनियम पारित किया गया और दक्कन विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 71 में आपको कह रहा है कि इंडियन रिपब्लिक आर्मी की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? 71 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मास्टर सूर्य सेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 में आपको कह रहा है कि रॉलेट एक्ट पारित होने के समय भारत के वायसराय निम्नलिखित में से कौन थे? 72 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। रॉलेट एक्ट पारित होने के समय लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत का वायसराय थे। वह 1916 से 1921 ईस्वी तक भारत के आपको वायसराय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 73 में कह रहा है कि अरुंडेल समिति का संबंध निम्न में से किससे था? 73 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह राजनीतिक सुधार से संबंधित थे। उन्नीस सौ छह में गठित अरुंडेल समिति का संबंध राजनीतिक सुधार से था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 में आपको कह रहा है कि वर्ष 1946 में रॉयल इंडियन नेवी के नाविकों ने विद्रोह किया था। 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बम्बई में रॉयल इंडियन नेवी के नाविकों ने 1946 में बम्बई में विद्रोह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 75 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सेवा सदन की स्थापना की थी? 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बहराम जी एम मालाबारी ने आपको सेवा सदन की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 में आपको कह रहा है कि बिहार में राजनीतिक बंदी दिवस कब मनाया गया? छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 30 जनवरी 1938 को बिहार में राजनीतिक बंदी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 में कह रहा है कि नायकटा विद्रोह कहाँ हुआ था? 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि नायकटा विद्रोह जो हुआ था वह गुजरात में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और यह आपको जो विद्रोह हुआ था यह अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 78। 78 में आपको कह रहा है कि सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य था। 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि आपको सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य हैदराबाद था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 79 में कह रहा है कि पूरब वह विश्वविद्यालय है जो किसी को प्रमाण पत्र नहीं देता है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? 79 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह कथन लॉर्ड कर्जन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 में आपको कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्थापित समानांतर सरकारों में सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाली सरकार थी। 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सतारा। भारत आपको भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्थापित समानांतर सरकारों में सतारा की सरकारें सबसे ज़्यादा समय तक रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 में कह रहा है कि गदर पार्टी के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? 81 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोहन सिंह भकना जो थे वो आपको गदर पार्टी के अध्यक्ष थे। 1 नवंबर 1913 को अमेरिका के सन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना किया गया और इसके संस्थापक लाला हरदयाल, जबकि इस पार्टी के अध्यक्ष सोहन सिंह भकना थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 में कह रहा है कि राजद्रोह सभा अधिनियम कब पारित किया गया? बेरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1911 ईस्वी में राजद्रोह सभा अधिनियम पारित किया गया और इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सभाएं करने पर कठोर ब्रिटिश इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सभाएं करने पर कठोर दंड की व्यवस्था की गई, यानी कि राजद्रोह सभा अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 में कह रहा है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में धन के निष्कासन का सिद्धांत स्वीकृत किया गया? तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 84 में आपको कह रहा है कि 20 वर्ष तक रियायतों तथा दुखों को दूर करने के असफल संघर्ष करने के बाद इन्हें रोटी के बदले पत्थर ही प्राप्त हुए। उदारवादियों के संदर्भ में यह वक्तव्य किनके द्वारा दिया गया था? तो चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि लाला लाजपत राय के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 85, राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कांग्रेस के किस अधिवेशन के समय की गई? 85 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हरिपुरा अधिवेशन 1938। वर्ष 1938 के हरिपुरा कांग्रेस के समय राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की गई और इस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किए थे और एवं नवगठित राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 में आपको कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता पद से निम्न में से किसने इस्तीफा दे दिया था? छियासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बलदेव सहाय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
Question number 87, question number 87 में कह रहा है कि निम्न में से कौन बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह से संबंधित नहीं थे? सतासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गौरी शंकर सिंह। बिहार में श्री कृष्ण सिंह पहले और अनुग्रह नारायण दूसरे व्यक्तिगत सत्याग्रही थे और गौरी शंकर सिंह ने गया तथा श्याम नारायण सिंह ने सिलाव में सत्याग्रह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 88 में आपको कह रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने के बाद राजेंद्र प्रसाद ने किसे अपना उत्तराधिकारी मनोनीत किया था? अट्ठासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दीप नारायण सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 89, 89 में कह रहा है कि ब्रिटिश शासन की नीतियों का निम्न में से कौन सा प्रभाव भारतीय अर्थव्यवस्था पर नहीं पड़ा? 89 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि बी औद्योगिकरण और कृषि। बी औद्योगिकरण का अर्थ है उद्योगों का पतन या कम होना और भारतीय संदर्भ में हस्तशिल्प उद्योगों का पतन, कृषि का वाणिज्यीकरण अंग्रेजों की कृषि नीति का अंग था और उन्नीसवीं सदी के दौरान आधुनिक उद्योग का सीमित विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 में आपको कह रहा है कि साइमन कमीशन में कुल कितने सदस्य थे? तो 90 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि साइमन कमीशन में सदस्यों की संख्या 7 थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 में आपको कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 91 में कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, यह आपको बताना है। 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नामांकित सदस्य महाभियोग की प्रक्रिया में शामिल नहीं होते हैं, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 92 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संविधान के मूल ढांचे के अंतर्गत शामिल नहीं है। 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि न्यायिक सर्वोच्चता जो है आपको संविधान के मूल ढांचे के अंतर्गत शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 93, संपत्ति का अधिकार है। 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि संपत्ति का अधिकार एक कानूनी अधिकार भी है और यह संवैधानिक अधिकार भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 94, संविधान सभा में बि-, बिहार से कुल कितने प्रतिनिधि थे? 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बिहार से कुल 36 प्रतिनिधि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 95, 95 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक और तीन जो है सुमेलित नहीं है, यानी कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो ब्रिटेन दे रहा है और द्विस्दात्मक जो दे रहा है, द्विसदनवाद जो यूएसए दे रहा है, ये आपका सही नहीं है। यानी कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान और आपको द्विसदनवाद जो है वो आपको ब्रिटेन हो जाएगा, यहाँ पे यूएसए दिया हुआ है। और राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन दक्षिण अफ्रीका सही है और समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 96 में कह रहा है कि सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा किया गया। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत परिषद अधिनियम, माफ कीजिएगा भारत परिषद अधिनियम 1909, ठीक है, सही हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा किया गया, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा भारत परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा आपको प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसके वेतन एवं भत्ते भारत के संचित निधि पर भारित व्यय में शामिल है। 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक का जो आपका वेतन है वह भारत के संचित निधि पर भारित व्यय में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 98। 98 में कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय की पुनर्विलोकन शक्ति का वर्णन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में है। 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अनुच्छेद 137। अनुच्छेद 137 के तहत उच्चतम न्यायालय को अपने स्वयं के फैसले की समीक्षा करने की शक्ति प्राप्त है और यह न्यायिक पुनरावलोकन से भिन्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 99 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत एक मौलिक अधिकार नहीं है। 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि उपरोक्त सभी जो दे रहा है आपको अनुच्छेद 21 के तहत मौलिक अधिकार है। आश्रय का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, विदेश यात्रा का अधिकार, शयन का अधिकार, यानी कि इसमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 100 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा से संबंधित उपबंधों का उल्लेख नहीं है। 100 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि अनुच्छेद 21 के ए भी शिक्षा से संबंधित है, अनुच्छेद 51 के ए भी है और अनुच्छेद 45 भी है और अनुच्छेद 350 के ए भी आपको शिक्षा से संबंधित है, यानी कि चारों इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ई दे रहा है, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 101, साधारण विधेयक को जिसे राज्य विधान सभा ने पारित कर दिया है, राज्य विधान परिषद पहली बार में कितने समय तक रोक सकती है? 101 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि राज्य विधानसभा द्वारा पारित साधारण विधेयक को राज्य विधान परिषद अधिकतम अधिकतम चार माह के लिए रोक सकती है और पहली बार में विधेयक को तीन माह और दूसरी बार में एक माह के लिए रोक सकती है। यानी कि पहली बार में कितने समय के लिए इसमें दे रहा है तो एक माह के लिए रोक सकती है, यानी कि इनमें से कोई नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 102 में आपको कह रहा है कि नीति कटौती प्रस्ताव के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है। 102 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। नीति कटौती प्रस्ताव सरकार की नीति के प्रति असहमति को व्यक्त करता है और इसमें कहा जाता है कि मांग की राशि एक रुपये से कम कर दी जाएगी, यानी कि आपको यह सरकार की नीति के प्रति आपको असहमति को व्यक्त करता है, यानी कि ए भी सही हो जाएगा और ऑप्शन बी भी सही हो जाएगा, इसीलिए ये आपको ई आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 में कह रहा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान चुनाव प्रचार समाप्त हो जाता है। 103 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मतदान समाप्त होने के 48 घंटे पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित में से संविधान के कौन से अनुच्छेद में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का उल्लेख है? 104 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अनुच्छेद 338 के बी में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन का उल्लेख है। क्वेश्चन नंबर 105 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस समिति ने सर्वप्रथम पंचायतों में महिला आरक्षण की सिफारिश की थी? 105 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पीके थुंगल समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 106 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में शामिल नहीं होगा? 106 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पोर्टफोलियो निवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 107 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व बैंक समूह में शामिल नहीं है? 107 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि व्यापार और प्रशुल्क पर समान समझौता जो है आपको विश्व बैंक के समूह में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 108 में कह रहा है कि रुपए के परिवर्तनीयता का क्या तात्पर्य है? 108 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि रुपए को अन्य मुद्रा में परिवर्तित करने हेतु अनुमति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 109, क्वेश्चन नंबर 109 में आपको कह रहा है कि सकल राज्य घरेलू उत्पाद पर नई श्रृंखला के आंकड़ों के अनुसार 2018-19 में स्थिर मूल्य पर बिहार की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितनी थी? 109 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पंद्रह दशमलव जीरो एक प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 110 में आपको कह रहा है कि कुदनकुलम परियोजना किस राज्य में स्थित है? 110 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 111, निम्न में से किस देश की मुद्रा रुपया है? 111 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सेशल्स देश की मुद्रा जो है आपका रुपया है, और बांग्लादेश की मुद्रा का नाम टका है, और भूटान के मुद्रा का नाम न-, नगल्ट्रम है, और मालदीव की मुद्रा का नाम आपको रुफिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 112, निम्न में से किस समिति का संबंध मुद्रा आपूर्ति की अवधारणा में परिवर्तन से है? 112 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वाई बी रेड्डी समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 113, वर्तमान समय में रेपो दर क्या है? 113 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चार दशमलव जीरो परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 में कह रहा है कि बिहार में सबसे ज़्यादा एवं सबसे कम शहरीकरण की दर के युग्म को चुनिए, यानी कि 114 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पटना और बांका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 में आपको कह रहा है कि किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? 115 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्र भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया और आरबीआई की स्थापना जो किया गया था 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 116, कुमाऊं हिमालय किन नदियों के बीच स्थित है? 116 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सतलज एवं काली नदियों के बीच स्थित है कुमाऊं हिमालय। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 में कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों को घटते क्रम में सजाएं। 117 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भील, गोंड, संथाल और नैकदा। आपको भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह भील तथा इसके बाद क्रमशः गोंड, संथाल एवं नैकदा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आपको 118, 118 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी नदी भूमि बंधित है? 118 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि लूनी नदी जो है वह आपको भूमि बंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय कृषि की नहीं है? 119 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई यानी कि इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। मानसून पर मानसून पर निर्भरता और निम्न उत्पादकता भारतीय कृषि की विशेषता है, परंतु भारत में बड़े जोतों की तुलना में छोटे जोत अधिक है। साथ ही भारत में सहकारी खेतों की प्रधानता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 में आपको कह रहा है कि मरुस्थलीय वन के संबंध में गलत कथन का चयन करें। 120 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जहां वर्षा 75 सेंटीमीटर से कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 121 में कह रहा है कि शीत ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में वर्षा होती है। 121 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पश्चिमी विक्षोभ से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 में आपको कह रहा है कि यदि 10 डिग्री पूर्वी देशांतर अगर 2 पीएम बज रहे हैं तो 45 डिग्री पूर्वी देशांतर पर क्या समय हो रहा होगा। 122 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि चार बजकर बीस मिनट पीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 123 में आपको कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार करें। 123 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि काली मिट्टी कपास के लिए प्रयुक्त है और काली मिट्टी में ह्यूमरस, नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की कमी पाई जाती है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 124 में कह रहा है कि निम्न में कौन क्षोभ मंडल के संबंध में सही नहीं है। 124 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि आपको इसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि होती है, यह आपका गल सही है। उसके बाद यानी कि आपका गलत हो जाएगा। उसके बाद क्षोभ मंडल में मौसम संबंधी कोई घटना नहीं घटती है, ये भी आपका गलत हो जाएगा, यानी कि इसमें एक इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 में कह रहा है कि निम्न में किस ग्रह के पास कोई उपग्रह नहीं है। 125 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि बुध और शुक्र है जिनके पास कोई उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 में आपको कह रहा है कि शचीन्द्रनाथ सन्याल ने पटना में अनुशीलन समिति की शाखा की स्थापना कब की। 126 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1913 ईस्वी में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना की आपको शचीन्द्रनाथ सन्याल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 127 में कह रहा है कि 1938 में किसने बिहार में मोमिन कांग्रेस की स्थापना की। 127 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अब्दुल कयूम अंसारी ने 1938 में मोमिन कांग्रेस की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 128 में आपको कह रहा है कि बिहार के पहले अंग्रेजी अखबार दी बिहार हेराल्ड दी बिहार हेराल्ड का प्रकाशन किसने किया।
128 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गुरु प्रसाद सेन ने। 1875 में गुरु प्रसाद सेन द्वारा बिहार के पहले अंग्रेजी अखबार दी बिहार हेराल्ड का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस में आपको कह रहा है कि उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में स्वराज दल की बिहार शाखा के नेता चुने गए। एक सौ उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि doctor Shri Krishna Singh. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 130 में कह रहा है कि घोघा झील बिहार के किस जिले में स्थित है? 130 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह कटिहार जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 में कह रहा है कि बिहार में बाढ़ के कारणों में कौन सही नहीं है? 131 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बहुउद्देशीय परियोजनाएं जो दिया हुआ है यह आपका सही नहीं है। उत्तर बिहार बाढ़ से अधिक प्रभावित होता है जिसके कारण जिसके कई कारण है। आपको हिमालयन नदियों में अधिक जल होना, नदियों का मार्ग बदलना, मानसून के तीन माह अधिक वर्षा, बांध का रख रखाव नहीं होना आदि, जबकि बहुउद्देशीय परियोजनाएं बाढ़ का कारण नहीं बल्कि रोकथाम का उपाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 132 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? 132 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जुलूस जो है यह रामधारी सिंह दिनकर की रचना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 में कह रहा है कि बिहार किस सिख गुरु की जन्मस्थली के रूप में प्रसिद्ध है? 133 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में 26 दिसंबर उन्नीस सौ, छब्बीस दिसंबर आपको माफ़ कीजिएगा सोलह सौ छियासठ में आपको हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 में कह रहा है कि बिहार का अक्षांशीय विस्तार है। 134 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 24 डिग्री यानी कि 20 मिनट उत्तरी से 27 डिग्री 31 मिनट उत्तरी आपको अक्षांश हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 135 में आपको कह रहा है कि बिहार में पर्वत पादपीय मिट्टी किस जिले में पाई जाती है? 135 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पश्चिमी चंपारण में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 136 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस यात्री का संबंध नालंदा विश्वविद्यालय से नहीं रहा? 136 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि फाहियान का संबंध नालंदा विश्वविद्यालय से नहीं रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक में कह रहा है कि बिहार का एकमात्र जिला जहां पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या अधिक है। एक सौ सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि गोपालगंज, जहां आपको एक सौ यानी कि एक हज़ार इक्कीस महिला जो है आपको एक हज़ार पुरुषों पे है, यानी कि यहाँ पे लिंग अनुपात जो है सबसे अधिक है गोपालगंज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस में कहा कि बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल होता है। एक सौ अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छः वर्ष या बासठ वर्ष आपका जो भी आपको पहले हो जाए, यानी कि बिहार लोक सेवा का अध्यक्ष सदस्य कार्यकाल छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस में कह रहा है कि बिहार विधानसभा में कुल की कुल आरक्षित सीटों की संख्या है। एक सौ उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस और अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा कि बोध गया स्थित बोधि वृक्ष को किसने नुकसान पहुंचाया था। तो एक सौ चालीस का राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि बंगाल शासक शशांक ने धार्मिक स्थलों को नष्ट किया तथा बोधि वृक्ष कटवा दिया था। तो दोस्तों यह PRACTICE SET जो हम लेकर आए थे यह आपको छियासठवीं बीपीएससी का PRACTICE SET नंबर वन था। दोस्तों कोई भी अगर आपको इसमें गलती हुआ हो, मिस्टेक हुआ हो, तो आप हम अगले सेट से हम सुधार करने का कोशिश करेंगे। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको जो भी प्रॉब्लम होगा, अगर जो भी क्वेश्चन में डाउट होगा आप लोग अवश्य बताइएगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से। दोस्तों पूरा वीडियो को देखिएगा क्योंकि जो क्वेश्चन दिया हुआ है आपको एकदम एग्जाम के सिलेबस के अनुसार ही दिया हुआ है। और दोस्तों इसमें एक सौ एक, एक सौ चालीस क्वेश्चन में ही जीएस है, दस क्वेश्चन में मैथ है। हम पीडीएफ दे देंगे, आप लोग वहां से मैथ भी बना लीजिएगा और मैथ का हम सॉल्यूशन भी दे देंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।